अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपके साथ डेली शेयर कर रही हूँ बहुत ही इंफॉर्मेटिव videos बर्ड लवर्स के लिए। आज भी मैं आपसे एक ऐसी ही प्रॉब्लम पे बात करूँगी जिससे आप अक्सर दो चार होते हैं मगर इसकी वजह नहीं जान पाते। अक्सर ऐसा होता है कि ब्रीडिंग मंथ स्टार्ट हो चुका हुआ होता है और आपके बर्ड्स के साथ एक प्रॉब्लम, एक मसला चल रहा होता है जो जो कि आपको आइडिया नहीं होता कि उन्हें क्या वजह है। और ऐसा भी हो सकता है कि इन फ्यूचर आपके बर्ड्स के साथ ऐसा कोई प्रॉब्लम हो जिसके बारे में मैं आपको आज बहुत सी मालूमात देने वाली हूँ। और इसके लिए मेरी आज की वीडियो आपको पूरी देखना होगी और साथ ही साथ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना होगा। चले आइए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब और मैं आपको बताती हूँ कि आज मैं आपको क्या information देने वाली हूँ। समहाउ ऐसा होता है कि बर्ड्स का पेयर लगता है मगर मीटिंग नहीं हो रही होती, या मीटिंग होती है तो पेयर एग्स नहीं देते। और इस बारे में मैं आपको उसका सोल्यूशन बताऊंगी कि आपके बर्ड्स आठ से दस दिन में एग्स भी देने लगेंगे और इक्कीस दिन के अंदर ही अंदर उनसे बच्चे भी निकलेंगे। चलिए आइए तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। पॉइंट नंबर वन पे मैं बात करूंगी आपसे कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मेल और फीमेल आपस में पेयर लगा देते हैं, मीन्स के मेल मेल के साथ और फीमेल फीमेल के साथ, और आपको अंदाज़ा नहीं हो पाता। मैंने अपनी लास्ट videos में भी एक ऐसी वीडियो शेयर की है जिसमें मैंने आपको बताया है कि मेल का फीमेल के साथ और फीमेल का मेल के साथ कैसे जेंडर फाइंड करना है और आपने उस उनका पेयर लगवाना है ताकि जल्द से जल्द ब्रीडिंग हो सके और आपके बर्ड्स की तादाद में इजाफ़ा हो सके। सबसे पहले आपने उनकी जेंडर कंफर्म करनी है और उसके बाद आपने उनका पेयर लगाना है। अक्सर ऐसा होता है कि वो दाना भी चेंज करते हैं मगर मीटिंग नहीं हो पाती और आपको लगता है कि पेयर लग चुके हैं मगर वो अंडे नहीं दे रहे। उसके लिए उनकी जेंडर मालूम करना और ठीक से पेयर लगना बहुत ज़रूरी है। और इसी पॉइंट पे मैं साथ ही साथ बात करती चलूँ, अगर फ़ीमेल की एज मेल की निस्बत ज़्यादा होगी, चाहे वो budgies हों, चाहे लव बर्ड्स हों या कोई भी और बर्ड्स, अगर उनमें फ़ीमेल की एज ज़्यादा है मेल की निस्बत, तब भी ऐसा होता है कि आपका पेयर मीटिंग नहीं कर पाएगा। होता क्या है उसमें ये बात है कि जो बड़ी फ़ीमेल होती हैं वो मेल को मीटिंग नहीं करने देती, तो आपके पास ब्रीडिंग नहीं हो पाती। तो ख्याल रखें उनकी एज बराबर हो तो ज़्यादा बेस्ट होगा, या फिर मेल की एज फीमेल की निस्बत ज़्यादा होनी चाहिए। अब बढ़ते हैं फ्रेंड्स पॉइंट नंबर टू की जानिब, जिसमें मैं बात करूंगी बॉक्स, मटके या केज की।
बर्ड्स का केज उनकी मुताबिक उनकी पसंदीदा हो तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर वो ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ रिलैक्स फील करते हैं और उनका पेयर लगता है, एग्स भी देते हैं और ब्रीडिंग भी होती है। तो आप कोशिश करें कि आपने जो भी केज उनके लिए या बॉक्स लिया है वो खुला, हवादार और किसी रोशन जगह पे मौजूद होना चाहिए। और कभी ऐसा हो तो आपके बर्ड्स अगर ब्रीडिंग नहीं कर रहे तो आप उनकी जगह चेंज करके देख लें। आपने बहुत बार उनकी बार बार जगह चेंज नहीं करनी, जहाँ पे आपको लगे कि आपके बर्ड्स ज़्यादा खुश हैं आप उसी जगह पे उनको रखें और उनका केज भी खुला और हवादार होना चाहिए। और आप जो भी मटकी यूज़ करें वो भी फ़ीमेल की पसंद की होनी चाहिए, ना तो वो हिलती हो, उस पर ढक्कन इस तरह के हो कि कि वो बिल्कुल कवर्ड हो ऊपर से और उसमें आपकी बर्ड्स या फीमेल सिक्योर फील करते हैं। ये तो बात हो गई उनकी रिहाइश के मुतालिक कि कैसे कैसे आपने उनको रखना है कि उनका मटका बिल्कुल खुला, हवादार और ऊपर से कवर होना चाहिए। उसके साथ साथ आपका केज भी किसी ऐसी जगह पे होना चाहिए जहां आपके बर्ड्स रिलैक्स फील करें और वो अच्छे से ब्रीडिंग कर सकें और आपके बर्ड्स की तादाद में मैजिकली इजाफ़ा हो सके। चले तो बढ़ते हैं पॉइंट नंबर थ्री की जानिब, जिसमें मैं बात करूंगी स्टिक के बारे में। आप जो भी स्टिक अपने बर्ड्स के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, कोशिश करें कि वो एक इंच की हो, जिस पे उनका पंजा अच्छे से जमता हो, मीन्स कि उनके पंजे की ग्रिप ग्रिप उनसे बड़ी अच्छे से आती हो। और अगर आप मार्केट से भी कोई प्लास्टिक की स्टिक वगैरह लेते हैं तो वो भी मोटाई में इतनी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए कि वो उस पर आसानी से बैठ ना सके। और मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप ये जो हमारे पास फ्रेश टहनियाँ वगैरह होती हैं उसकी अच्छे से स्टिक तैयार करें और अपने बर्ड्स के कैज में लगाएं। उसके बाद मैं आपसे बात करती हूँ पॉइंट नंबर फोर की जानिब, उस जिसमें है बर्ड्स का हीट पर आना। अक्सर ऐसा होता है कि जब पेड़ लगता है तो ज़रूरी नहीं कि आपके बर्ड्स हीट पर हों। फीमेल अक्सर ऐसी होती हैं कि वो इतनी एक्टिव नहीं होती मेल की निस्बत, तो उनको हीट पर लाने के लिए कुछ खुराक आपको उन्हें देना होगी, जैसा कि पालक, मेथी वगैरह। और बर्ड्स को हीट पर लाने के लिए भी मैंने प्रीवियस videos में अपनी एक वीडियो शेयर की है, आप मेरे चैनल पे जाएं और वो वीडियो देखें कि कैसे बर्ड्स को हीट पर लाना है। और खुराक की अगर मैं बात करूं तो आप हफ्ते में एक बार उन्हें पालक और मेथी देते रहेंगे तो आपके बर्ड्स हीट पर आएंगे और ब्रीडिंग बहुत अच्छी रहेगी। होपफुली मेरी आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी और आपने ज़रूर इससे कुछ ना कुछ सीखा होगा और आप इसको अपने बर्ड पे इम्प्लीमेंट भी करेंगे और इन बातों का ख्याल भी रखेंगे। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के साथ। अल्लाह हाफिज़।